modi सरकार दो की एक साल की उपलब्धियों को bjp आमजन के बीच में लेकर जा रही है। इसी संदर्भ में कोरोना से संक्रमण के चलते bjp डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से देश भर में वर्चुअल रैलियां फिलहाल कर रही है। प्रदेश में 14 जून को पहली वर्चुअल रैली होगी। इस रैली को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा संबोधित करने वाले हैं, जिसके लिए प्रदेश भाजपा तैयारियों में जुट चुका है। 14 जून को होने वाली रैली में Jaipur और Bharatpur संभाग के लाखों कार्यकर्ताओं को डिजिटल प्लेटफॉर्म से जोड़ा जा रहा है। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दोनों संभागों के जनप्रतिनिधियों और साथ ही में पार्टी पदाधिकारियों से संवाद कर व्हाट्सएप, Facebook, Twitter और दूसरे डिजिटल प्लेटफॉर्म से जुड़ने के निर्देश दे रहे हैं। इसी के साथ सभी बूथों पर व्हाट्सएप ग्रुप्स भी बनाए जाने लगे हैं।
देश भर में अब क्योंकि कार्य पद्धति बदली है और उसका तरीका है कि अब सारा काम डिजिटल प्लेटफॉर्म पे होगा, तो ऐसे प्रत्येक विधानसभा क्षेत्रों में दो रैली, दो, दो वीडियो कॉन्फ्रेंस होंगी और तीन वर्चुअल रैली पूरे प्रदेश की होंगी, संभागवार दो दो संभागों को मिला के हमने किया है। इसमें देश में जैसे बिहार की, उड़ीसा की और बंगाल की रैलियां हुई हैं, उसी तर्ज पर होगी। केंद्र के कुछ प्रमुख नेता जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष जी राजनाथ सिंह जी, स्मृति ईरानी जी, नितिन गडकरी जी, जो केंद्रीय मंत्रीगण हैं, उनमें से कोई इन रैलियों को संबोधित करेगा। उसकी तैयारी चल रही है, लेकिन ये क्योंकि डिजिटल प्लेटफॉर्म पर होगा, सोशल मीडिया के जरिए होगा, तो लाखों लोगों तक मुझे लगता है कि हम लोग अपनी बात पहुंचाने में कामयाब होंगे। उसकी तैयारियां शुरू होगी। पहली रैली चौदह।